तो फो बेस्ट लैप्टप अंडर 15,000 तो बई अगर आपका बज़ेट 50,000 है 50,000 के बज़ेट में आप वीडियो एक्टिंग भी करना चाहते हो उसके साथ भी अगर आपने लॉर्मल साइटिंग पर गेमिंग भी करना है ऑफिस वर्क के लिए भी चाहिए हैवी सॉफ्टर भ करते हैं cv बात करते है number four number four की बात करो number four पर यार मैंने रखा है MI Horizon को अगर इस laptop की बात करो सबसे पेले इस के price range की बात करते हैं आपको 51,000 के budget में MI Horizon देखने को मल जाता है अगर इस laptop की बात करो इसका display इसका trackpad बहुत जादा सही है और बिल्ट वाल्टी भी बहुत अगर मिल जाते हैं तो बही अगर आपने normal setting पर gaming करने हैं जहां फिर अगर आपने 1080p पर या अगर आपने video editing करने हैं आप सभी के लिए ये laptop perfect deal हो जकता है प्लस आपको full HD प्लस इसके साथ जो है web camera free देखने को मिल जाते हैं तो बही अगर आपने online classes ले लगाने है जहां अगर आप office work के लिए लेना जाते हो अगर आप मतलो कोई calling पर attend करना जाते हो तो ये laptop भी आपके लिए perfect deal हो जकता है प्लस आपको i5 10th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जाते है माइनस point की अभी मैं बात करने लगा हूँ इसका minus point ये देखने को मिलता कि आपको RAM expandable करने का option नहीं मिलता so that's why मै ही देखने को मिलता वैसे as a specification के according दिखा दे ये laptop पूरा तगड़ा देखने को मिल जाता है अगर आपको 8GB RAM बहुत है ना तो बई मैं आपको recommend सीधा करता हूं MI horizon आपके लिए perfect deal हो सकता है trusted branded top brand में से आता है किसी और laptop के और जाने की जूरूत नहीं है आप इस laptop के और जा सकत हो तो यार laptop के बारे में तो मैंने आपको बता दिया मैं अभी थोड़ा सा आपको deeply बता देता है इसके main specification की बात कर लेते हैं तो display की बात करूं आपको 14-inch full HD plus display मिल जाते है जो की anti-glare display प्रोसासर की बातों को i5 टैंसर इंच जूरेशन के साथ मिलता है storage की बात करूं आपक 50,000 के budget में MI notebook horizon देखने को मिल जाता है तो यार laptop सच में पूरा loaded है लेकिन एक सच में एक minus point आ जाता है अगर इसका expandable करने का RAM को option मिल जाता ना अगर 12 GB भी मिल जाता है तो इसको यार मैं number 2 पर ही रखता because build quality, display की quality उसके बाद इसकी जो battery backup है वो बहुत ज्यादा तगरा देखने को मिल जाता है जो कि इस budget range में आपको किसी laptop में नहीं देखने को मिल जाता है तो यार इसका minus point भी है लेकिन इसके plus point भी देखने को मिल जाता है तो आपके जो specification है जो आपको चाहिए उसके में set जाता है इसके color वगारा बहुत प्यार है प्लस यह light weight है ठीक अगर आपने कहीं पर भी ली कर जाना जाते हो अगर आप as a traveling जादा करते हो एक जगह से दूसरी जगह जादा shift होते हो तो भई ये laptop आपके लिए जादा बहुत जादा से होने वाल है उसके बाद अगर मैं इसक specification की बात करूँ आपको 2020 model देखने को मिलेगा जो कि एक plus point देखने को मिल जाता हो उसके बाद आपको i3 देखने को मिलेगा 11th generation के साथ आपको 8GB RAM मिल जाते है जो कि आप 16GB तक expandable कर जाते हो प्लस आपको fingerprint भी देखने को मिल जाता है SSD देखने को मिलेगा ये तीन colors में देखन देखने की तो यह display की बात हों को 15.6 inch full HD plus display मिल जाती जो की 16 refresh rate के साथ प्रसेसर की बात हो को i3 11th generation के साथ देखने हो मिलता तो यह इसमें आपको late test प्रसेसर मिल जाता है अगर इस budget range की बात करूँ आपको 41 या 42000 के budget में ये laptop देखने हो मिल जाता हो वही अगर आपका 3GB RAM मिल जाती है अपर grade आप कर सकते हो 16GB तक प्लस आपको 256GB SSD देखने हो मिल जाती ग्राफिक कार्ट की बात करूँ आपको integrated graphic card मिल जाता है operating system की बातों को Windows 10 मिल जाते है MS Office मिल जाता है 2019 बात करूँ आपको फाक्टो 6 आपस का battery backup परवाइड कर देगा price की बात करूँ मैंने आपको पहले भी बता दिया कि आपको 41,000 के budget में जा 42,000 के budget में Asus VivoBook Ultra 15 देखने को मिल जाता है तो यहार main specification मैं आपको बता दिया Asus VivoBook Ultra 15 के तो यहार मैं पहले सबसे पहले आपको sorry बोल देना जाता हूँ पहले मैं ने Asus Zenbook I think कह दिया मुझे याद नहीं है लेकिन VivoBook कह दिया Asus VivoBook Ultra 15 यह laptop बहुत जाता सही है लाइट वेडोस के सासाथ इसका price भी बहुत जाता सही है यार आई 3 11th generation देखने को मिलता है latest processor है कोई भी आपने heavy software यूज़ करना आप इसलिए नामनी कर सकोगे कोई भी issue problem नहीं आने वाली आगे बात करते है नंबर टू की बात करू आपको यह laptop बहुत पसंद आने वाला है आपको i5 10th generation के साथ मिलता है 8GB RAM मिल जाते हैं जिसको आप अपको 2GB graphic card देखने को मिल जाता है तो मैं आपको main specification की बात करी लेता हूं यार ऐसे मैं कितना आपको बताऊं का ठीक है डिस्पले की बात करूं आपको 4-inch full HD display मिल जाते है जो की IPS panel display प्रसाइसर की बातों को i5 10th generation के साथ मिलता है storage की बात करूं आपको 8GB RAM मिल जाते एक्स्पेंडबल आपको 512GB SSD दीखने हो मिल जाते ग्राफिक काड की बात करूं आपको NVIDIA G4 MX 3502GB मिल जाते हैं बेंटरी की बातों को 8 hours का बेंटरी लाफ परवाइड कर देता है प्राइस की बात करूं आपको 45,000 के budget में Acer Aspire 5 देखने को मिल जाएगा तो यह में स्पेस्पिकेशन में आपको बता दिये Acer Aspire 5 के भी यह laptop पूरा loaded देखने को मिल जाते हो अगर आपने वीडियो एट्टिंग करने है नार्मल साइटिंग पर गिमिंग करना चाहते हो य सबसे पहले मैं आपको बता देना चाहते हो आज हम बात करें 50,000 के पचल की लेकिन अगर आप थोड़ा सा अक्ष्टा पे कर सकते हो अगर आप 54,000 से लेके 56,000 अगर आप पे कर सकते हो तो आपको मैं कहना चाहते हो आप इस laptop के और जा सकते हो आपको स्पैसिकेशन बहुत अगर यह देखनी को मिल जाते हैं परस मैं आपको कहा देना चाहते हो अगर आपनी वीडियो एटिंग करनी है उसके पाद मतलब अगर आप 4K वेगरा भी ट्राइ करना चाहते हो आपके लिए भी यह लैप्टॉप बैस्ट दील हो सकता है प्लस भी अगर आपनी गेमिंग क के साथ आते हैं प्रसासर की बातों को आई फाइव नाइंट एंजरेशन के साथ मिलता है स्टोरेज की बात को आपको एट जीबी रैम मिल जाते है अपर ग्रेड आप थर्डी टू जीवी तक कर सकते हो प्लस आपको वान टीवी एटिटी दीवी देखने को मिल जाती तो य जाता है फोट जी भी ग्राफिक कार में जाता है यही चीज तो चाहिए होते है प्लस आपको विंट्र टायम मिल जाते है फिंगर प्रिंट वगार आपको देखने को मिल जाएगे जो की प्राइवेस्य के लिए तगड़े होते हैं ठीक है बैंटरी की बात करो आपको शिक् प्रवाइड की है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देखने को मिल जाएंगे आप उनको चाहूड कर लाना आपके लिए ब्यास दील हो सकते है तो यार अभी मेरी वीडियो यहीं पर हो जाती है खता हूँ अगर आपको मेरी वीडियो छिले भी यार वीडियो को लाइक करदना कमेंट करदना शियर करदना दोस्तों को बेदना उनको भी गया दना कि चानल को बोगते सब्सक्राइब वीडियो पर दे लाइक ए इंस्टाग्राम पर कले फॉलो लिंक को बोगते आपको डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में देखने को मिल जाएको स्कोच आउओ पर ला करद़ आपको स्काइब में पर लाइको स्काइब इंस्टान सस्टार मैं पर बोगते दोलो मिल करें स्काइब उनको दोलो लाइको डिस्क्रिप्सिन दोलो लाइको matar।